मुक्तार अंसारी की मौत के बाद एक ऐसे सामराज्य का अंत हुआ जिसके शुरुवा थी क्राइम के दुनिया से हुई थी लेकिन मुक्तार अंसारी के बाद कई सवाल उठे कि आखिर मुक्तार अंसारी की मौत कैसे हुई उनका परिवार जो है लगातार इस बात को लेकर कहता रहा कि slow poison यानि कि धीमा जहर देने की वज़े से मुक्तार अंसारी की मौत हुई लेकिन आज ही जब मुक्तार अंसारी के post-mortem report सामने आई तो उसके बाद हर चीज क्लियर हो गई कि आखिर कैसे shock की वज़े से यानि की heart attack आने की वज़े से ही जो है मुक्तार अंसारी की मौत हुई जिसके बाद उन सभी बातों पर पूरी तरीके से पूर विराम लग गया है चाहे वो तमाम राजमृतिक दल हूँ, वो तमाम राजनेता हूँ या खुद उनका परिवार हो, जो इस बात को लेकर आरूप लगा रहा था कि मुक्तार अंसारी को जो है जहर दिया गया लेकिन हमने देखा कि आखिर मुक्तार अंसारी की मौत के बाद किस तरीके से उनके जनाजे में हज़ारों की भीड हुमड़ी वहाँ पर पुलिस को धक्का मुक्की करने पड़ गई पुलिस लगातार माइक से बात के अनाउंसमेंट कर रही थी कि लोग जो है शान्ती बनाए रखे लेकिन बावजुद इसकी वहाँ पर रस्तिती जो है आउट अफ कंट्रोल होती हुए नजर आई और इसलिए वहाँ पर नारेबाजी जब की गई तो पुलिस न साफता और पर कह दिया कि देखिए ड्रोन के जरिये जो है लोगों के वीडियो रिकॉर्ड किये जा चुके हैं तो अब कोई भी नहीं बचेगा लेकिन इन सब के बीच में हर किसी की नजर जो है वो एक शक्स पर थी और वो थी आफशा अंसारी यानि कि मुक्तार अंसारी की पत्मी हर कोई सोच रहाता कि शायद आफशा अंसारी जो है वो मुक्तार अंसारी के जनाजे में जरूर पहुचेंगी पिछले एक साल सिलापता है और जाहिर सी बात है कि पती की मौत के बाद उनके अंतिम सफर में जो है हर किसी को इस बात की उम्मीती की शायद जो है इस बार आफशा अंसारी नसर आएंगी लेकिर आज हम आपको इस वीडियो के जरी ये बताते हैं कि आकर आफशा अंसारी जो है वो कौन है मुकतार अंसारी के परिवार में कौन-कौन है और कैसे जो है इस क्राइम वर्ड की शुरुवात कुई थी देखे जब से पहले हम बताते हैं कि देखे दो हजार बाइस का वो वक्त दो हजार बाइस में अफशा के खिलाफ ग्यांग्स्टर आक्ट लगा दिया गया था 75,000 से भी जादा रुपय का एनाम जो है वो अफशानसारी के उपर है इतुना ही नहीं पुलिस अक्सर जो है उनके ठिकानों पर छापे मारी करते हैं लेकिन कई बार हमने देखा कि खाली हाँ जो है उन्हें घर लोटना पड़ता है हर राज्यों में लगभग आप मान के बाद 25,000 का अतरिक्त नाम घोशित किया गया जो पहले 50,000 का अब कुल मिलाकर 75,000 का हो गया लेकिन आपको बताते हैं कि मुक्तार के परिवार में कौन है देकि मुक्तार अंसारी के खुद की बात करे तो वो 5 बर विधायक रह चुके हैं उन पर 60 मुकदमे जो हैं वो दर अंसारी जो हाई कोट से लेकर सुप्रीम कोट तक इस बात की गुहार लगाते रहे कि वो अपने पिता के अंतिम सफर में शामिल खोना चाते हैं लेकिन कोट ने उन्हें इजाज़त नहीं दी सेक्योरिटी रीजन्स की वज़े से साफ मना कर दिया गया इतना ही नहीं अब आधास अंसारी की उपर साथ केस दर्ज है — मुकतार की छोटे बेटे अगरम उमर अंसारी की बात करें तो उन पर जालसाजी अवेद कब्जे की आरूप है और वो भी अब भी फ्रार जल रहा है मुकतार की बहुयाने की निखत अंसारी की बात करें तो उन पर पती को जेल से भगाने उसको सुख सुवधाय उपलब्ध कराने का रूप है और इस खाले कि उसके बाद वो है लगबग 6 मैने वो जेल मे रही फिलाल वो जमानत पर बाहर है मुकतार के बड़े भाई की बात करें अफजाल अंसारी के खिलाफ आधा दर्जन के इस दर्ज है हाला कि इस बार उन्हें समाजवादी पार्टी के तरफ से टिकट दिया गया और यह कहा भी जा रहे कि उनका मुकाबला माफिया डॉन ब्रिजेश सिंग से हो सकता है अफजाल को गाजवपूर से टिकट दिया गया है और देखेए गाजवपूर में हमने देखा कि किस तरीके से मुकतार अंसारी को सुपुर देखा किया गया उने वही परदफनाया गया क्योंकि इस यही वो गाजिपूर जगा है जहां से इस अंसारी परिवार की जो है अपरादिक दुनिया की शुरुआत हुई थी अब ऐसे में हर कोई इस बात को ढून रहा है कि आखिर अफशा अंसारी के बारे में क्या कोई बिसबूत हाथ लग पाएगा या नहीं लग पाएगा